आप सब का आज की सेशन जिसका नाम है मिलिनियर मास्टर में स्वागत है मैं जानता हूं मेरे सेशन को आज बहुत सारे नए गैलवे डिस्ट्रिबूटर टाइडी वार अटेंड कर रहे हैं तो मैं आप सब का गैलवे परिवार में स्वागत करता हूं दोस्तों आप सब ने यहां आने से पहले इस सेशन को टेंड करने से पहले बिद्नस प्रेजेंडिशन जरूर देखियो तो मैं आपना सेशन दो सवालों से कर आँ पहला आपको उस सेशन में ऐसा क्या लगा हूँ आपने गैल बिजनस को चुना और दूसरा इस बिजनस को शुरू करते समय आपका नज़रिया क्या था आपका अधिटूट क्या था मैं पहले आपको अपने बारे में बताता हूँ मैंने भी आपी की तरह आज से लगब 21 साल पहले यानि की 1999 में एक बिजनस प्रेजेंटेशन लेखे थी और एक डारेक्ट सेलिंग कापणी को जोइंग किया था उस समय मैं और मेरी गली में एक मेरा दोस्त रहता था वो मुझे इन दारेक्ट सेलिंग कामरी में ले गया था जब मैंने बिजनस प्रेजेंटेशन को देखा तो देखने के बाद मैं रिक्टाइक कर लिया कि मैं इस बिजनस को करूँगा और जो दो सबसे इंपोर्टेंट बाते मुझे वहाँ पे समन में आई जिन्होंने मुझे इस्पा प्रड़क लेना होता तो मैं प्रड़क खरीते गराज़ा दूतरी चीज मुझे अच्छी लगी वो था उस कंपनी का बिजनस प्लैंट और उस बिजनस प्लैंट की वज़ा से लाग और रुपई कमाने वाले लोग वहाँ कुछ लोग थे जो खड़े हो के अपने अनभाव शेयर कर रहे थे जिन्होंने इस बिजनस से अच्छा पैसा कमाए मैंने उनके चेक देखे मैंने उनकी मैगजीम में लगी फोटोस देखी मैंने उनकी गाड़िया देखी उनके पास वो सब कुछ है जिसका मैं कर सकता हूं जो इन लोगों ने किया इन दो बातों की वज़ा से मैंने त्याय किया कि मुझे मिन्यस करना चाहे कि मज़ेदार बात ये थी कि वो लोग वो लोग जिन्होंने पैसे कमाए तो उसमें हर तक्रिक बेखती था वहां पे डॉप्टर था वहां इंजिनियर थी वह लॉइर थी वहां पर सब्जी बेचने वाला भी था वहां किसां भी था दुबादर भी जयाने उस बिदनस में हर तप्के का वेगती हरता का वेगती कैसा कमा जाने देखा कि है एकर यह सब लोग ऐसे कमा सकते तो मैं क्यू नहीं कमा सकते है और इस सोच के साथ इस excitement के साथ तो पुछ मेरे मन में शंकाय भी थे बड़े सारे बड़े सारे इसे मन में तरह आपके ख्याला रहे था कि ये कंपणी पता नहीं कैसी है कॉछ इंप ऐस निदे आभाई कोई न सबस्क्राइब आने की मैं favor शिरींक ट्रैकर अबजस्य निदूर्ट के नहीं है कि के टाइड अपय不好 कणंद लोगों ने अपने घड़ा खड़ी क्या मैं टीन खड़ी कर पाऊंगा, मैं टीचर आत्मी हूँ, मैंने आई तक एक सुई नहीं बेची, क्या मैं प्रड़क रेच पाऊंगा, क्या मैं लोगों को कर पाऊंगा, क्या मैं वहां काम्याब हो पाऊंगा, अगर मैं काम्याब नहीं हो पाया तो, मैं लोगों को कर नि पाइनली सुवे, मैंने फैसला लिया कि मैं बिद्श करूँ, जब मने फैसला लिया तो मैंने क्या सोचके फैसला लिया, वो आपको बताता हूं। मैंने दो बाते सोची, मैंने सोचा, अगर ये जो कुछ मैं कल देख क्या हैं, ये सब सच है, तो चेतना अंडर तेरी लाइट चेनल जाएगा, और अगर सच नहीं है, तो जादा से जादा क्या होगा, अगर कामिया हो गया, तो थीक, नहीं हुआ तो तेरे पास तेरे प्रोडक्त है, तो अपना ट्यूशन पढ़ा रहा है, पैसे कमा रहे हैं, वैसे भी पार्ट टाइम काम करना, तो इतना पर्शान होने की क्या सबत है, तो मैंने उस समय सोचा, कि चलो करके देख लेते हैं, मैंने इस आलिट्यूट के साथ इस बिद्नस को शुरू किया, कि चलो करके देख लेते हैं, हो गया तो ठीक, नहीं हुआ तो कोई बात ने, और मैंने अपने दोस्त के साथ अगले दिन जाके बिद्नस को जॉइन कर लिए, जब मैंने बिद्नस जॉइन कर लिया, तो मैंने कहा कि यार, अब आपको बिद्नस का ट्रेनिंग लेना है, मैंने उस से पूचा की ट्रेनिंग, कौन देगा ट्रेनिंग, उसमें बोला, मैं ही दूँगा तुछ को ट्रणी, और कुछ ट्रेनिंग तेर को मेरी अपना ही ले, मैंने उस से तो कुछ नहीं का, मगर मैंने मन में कि क्या मैं इससे ट्रेणिंग हुँए था। मैं इतना पड़ा लिखा विप्ति, फिसिक्स का ठीचर, आप मुझे को यह ट्रेणिंग देगा। मैंने अपने अभीमान में उसको कुछ नहीं बोला, उसको सरवे बोला, यह ट्रेणिंग करकी क्या करना है। तुमने मुझे बोला था कि मुझे अपने लोगो को एक एक करके आप लोगों से मिलाना, मैं मिला दोका। उसे मुझे बोला आपको लिस्ट मनाने की क्या भूरत है। और मैंने बोला मुझको को ट्रेनिंग नहीं करनी में आप ऐसी भी टाइम नहीं होता भाई और मैंने उसकी बात को काट दिया उसके बाद मैंने एक-एक-डो-दो करके उनको गेस्ट को मिरवाया आप यकीन माने कि दोस्तो मुझे अब टीक से नमबर लियार नहीं है मैंने 25-30 गेस्ट मिलाएं होंगे और उने से मुझे किसी में ज्वाई नहीं किया किसमें मेरे साथ बिदिनस करने में इंटरस्ट में भी बिखा रहा और जब-जब मेरे गेस्ट मुझको मना करते थे जब-जब मेरे गेस्ट मेरे को ना कर देते थे मुझे अंदर से बहुत बुरा लगता था क्योंकि कुछ लोग बद स्रकास्टिकली भी मना करते थे और मैं बार-बार ये मन बनाता था कि मैं बिदिनस छोड़ देता और मैं मन में कहता था मैंने तो वैसे भी एक्सवर्च के जॉइन कया था करके देख लेते हैं हो गया ठीक ने तो कोई बात मैं छोड़ देता यार मैं तो भी तुशें बढ़ा था और मैंने दो तीन बार बिदिनस छोड़ दे लेकिन मेरी अपलाइन मेरी अपलाइन है और हमारी पूरी टीम है वो रात को एक जगा पर कठे होते थे उस जगा को हम गयते थे अड़ा वो हमारी एक सीजेर अपलाइन की एक शॉप थी जो साथा आप में बंद हो जाती थी काफी बड़ी जगा की तो वहां शॉप को कठे होते थे सारे तो मेरा फ्रेंट मेरी जो अपलाइन है वो मुझे वहां ले जाता था तो मेरा जाता था तो मुझे फिर से मौटवेत करते थेения मेरे कहने को वक्त निकाल के ट्रेडिक ले लिजी आप एक बार मेरे कहने को वक्त निकाल के ट्रेडिक मेरे मन में क्या बात आई क्या बुद्धी बैठी मैंने उसकी बात माली और मैंने ट्रेडिक लेकर और जैसे जैसे मैं वो ट्रेडिक ट्रेडिक ट्रता गया मुझे बहुत पश्टा हूँगा मुझे समझ में आया कि आचली मैंने 25 ती गैस ट्रेडिक नहीं किये थी, मैंने 25 ती सिर्ड़न्डर किये थी वो टेनिंग लेने के बाद मुझे समझ में आया कि मैंने 25 जिस ब्लेंडर किये थे दोस्तों मुश्किल से 5 साथ गंटे की टॉटल ट्रेनिंग थी जो मैंने एक गंटा करके रोज करके 6-7 दिन में पुई कि उसके बाद मैंने 20 गेस्ट इंटिड्यूस किये जब मैंने 20 केस्ट इंटिड्यूस किये तो आप जानकर हैरान दे जाएंगे कि वो 20 लोग वो थे जिन्हें मैं अच्छे से खीक से जानता भी नहीं था उनमें से 5 लोगों ने मुझे जोइन कर लिए और उसके बाद मैंने कभी पीछे मुड़के नहीं देखा अब यह जो बाद मैं आपको सारी बता रहा हूं जो मैं आपको सारा कुछ सुझा रहा हूं इस सब्में क्या हूँ हूँ मैं आपको संजाने चाहता हूँ आफिर उस ट्रेइनिंग से बदला किया वो समयनी की जु अब ला की जन में विदना शुरू किया था को मेरा ळी शुरू किया करना मैं अथे अधूर विश्वास के साथ मैं से शुरू किया ऐसे आधूर यहूत शऱ कर कर देख रहा थैब कर से बाक्यात box मैं इस और वर नहें आँए अधा दूर टैता कुम आको भी exist réfulen में इनले तो आप उन्हें क्या परोसेंगे, आप उन्हें यही सब परोसेंगे, जब आपको बोला जाता है, आप गेस्ट लेके आओ, किन लोगों को आप लेके आते हैं, आपके दोस्त, आपके रिष्टिदार, आपके साथी, आपके फ्रेंड्स, आप सोच के देखिए, जिस बिदनस लिए लिए जिसके लोगों के आपको विश्वास नहीं है, पहला सवाल, तो आप वेसा बिजनस आपको अपने दोस्तों को उफर करना चाहिए, अधिकली भी ठीक नहीं है। दूसरा अगर आप उफर करें दी तो आप बड़े आधे अधूरे आप विश्वास के साथ उन्हें उफर करेंगे वो जिर्दगी में कभी जॉइन नी करेंगे इस लाग को थोड़ा इस तरीके से संगें अगर आप उसके पास जाएं और उसे बोलें यार कि तुम मेरा वी यार यह आइस्वीं का विदनस शुरू करादे और वो आपको बोले कि ठीक है तुम आइस्वीं का विदनस शुरू करने तुझे पूरी हल्प करूंगा मैं तुझे दिल से सिखाऊंगा सब कुछ करूंगा वहां पर दुकान ले बीव सलाग पर तुझे इंवेस्ट करने है तेरे को विदनस में सफ़ाउता दिलाने की गरेंटी मेरी है 100 परशेंट तु सक्सेस्ट होगा है आप उसी बात पर इंवेस्ट करेंगे कि नहीं करेंगे आप 100% करेंगे क्योंकि वह बात जो बोल रहा है उसकी आखों में जो confidence है जो आप विश्वास है वह आपको मजबूर करेगा कि आप उसकी बात माने जब आप किसी बिद्नस में faith रखते हैं जब आपको खुद को उस बिद्नस के बारे में भरोसा होता है तो लोग आपकी बात मानते भी है और सुनते भी है क्योंकि वह आपकी बाते नहीं सुनते हैं वह आपके confidence को read कर लेते हैं तो जिस बिद्नस में आपका faith ही नहीं है जिसको आप शक की नजर से देख रहे हैं जिसमें आपकी शंकाय नीचे से लेके उपर तगरी हुई है उसमें आप काम्याब नहीं हो सकते अगर आप इस आदे अदूरे attitude के साथ करके देख लेता हूं इस attitude के साथ इस बिद्नस को क करने की कोशिश करेंगे तो आप 100% fail हो जाएंगे दोस्तों 99.9% लोग जो इस बिद्नस को शुरू करते हैं इसी attitude के साथ शुरू करते हैं क्योंकि एक घंटे की business presentation में आपको confidence नहीं आ सकता है इस आदे अदूरे विश्वास के साथ इस attitude के साथ करके देख लेते हैं जादर कर लोग इस attitude से शुरू करते हैं तो इसमें बुड़ाई नहीं है कि आपने इस attitude से शुरू किया प्रॉब्लम यह है कि आप इस attitude को भरोसे में convert नहीं कर रहे हैं विद्नस ज्वाइन कर लिए आपने इस attitude से यहां तक ठीक है लेकिन विद्नस अगर आप करना चाहते हैं तो उससे पहले में आपसे कहना चाहता हूं कि आप पहले अपना इस बिद्नस में भरोसा पहला करें तो पहली चीज़ जो इस बिद्नस में काम्याभी के लिए चाहिए हो है faith, faith in the company, faith in the business, faith in the product, faith in the business plan. पहले आप खुद कॉंटेंट होए कि क्या यह company general है, क्या company का plan अच्छा ह पहले है, किया वो लोग जो यहाँ से लागरोपए कमा रहे है हैं वो वास्तिरिक्ता में है क्या क वो REAL है, क्या इस company के business plan में वो अच्छा है कि आपकी life बदल सकती है, क्या इस company के business plan में वो ताकत है कि आप यहाँ से लागरोपए कमा सकते हैं, जब इन बातों के answer yes में आ और आपको 100% बरोसा हो जाए, यहां सब कुछ मुंकिन है, तब ही आप इस बिजनस को करेगे, और अगर आप तब इस बिजनस को करेगे, आपको काम्याब होने से कोई नहीं हो सकता। अब सवाल यह है, कि यह बरोसा आएगा कैसे है। यह बरोसा आता है दो चीसों से, पहला ट्रेनिंग और दूसरा आपका अनुभाव। 70% रोल है ट्रेनिंग का और 30% रोल है आपके एक्सिजनस का। जिस दन आप इस बिजनस को जॉइन करते हैं तो मेरी विखर्स है उस दिन आप अपनी अप्लाइं की ओमली पकट लिची है। जो आपकी अप्लाइं आपको गाइड करें आप वही सब करें। आप हो सकता है अपने प्रोफेशन में डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, सीए हो, पीचर हो। हो सकता है आपकी अप्लाइं कुस प्रोफेशन की ना हो उतनी पड़ी लिखी भी ना हो जितनी आप हैं। वह पढ़ाई इठाई उस दुनिया की है। लेकिन अगर आप इस बिद्नस में आये हैं। तो आप थोड़ी देर के लिए अपने पुराने एक्सपीरियन्स, पुराने अनुभाव हो सकता है। आप किसी कॉर्परेट दुनिया में MBA हो, Manager हो, Educator हो, Trainer हो, उन सारे अनुभाव को आप साहिद मेरत लिए। ओपन माइड होके आपको इस इंडस्ट्री के ट्रेनिंग लेनी चाहिए। और वो ट्रेनिंग आपकी अपलाइन ही देगी। यैश्फ dauj वो परनपरा से सारी ट्रेनिंग अनुभाव के साथ उनके पास आई होगी। तो सबसे पहले आप ट्रेनिंग ट्रेनिंग कीजिए। पूरी ट्रेनिंग, विट्वाउट अनि kanjhusूसी, बिला किसी kanjuसी के साथ आप ट्रेनिंग अटेनिग कीजिए। तो पहली चीज़ जो आपको चाहिए इस विदनस में काम्यादी के लिए वो लुटी चीज़ आपको चाहिए इस विदनस में काम्यादी के लिए चाहिए? फेथ. क्या चाहिए आपको? फेथ. मेरे साथ क्या बोली है? क्या चाहिए आपको? फेथ. और फेथ किससे आप है? दो चीजों से. नमबर एक ट्रेनिंग. कितना परसेंट फेथ आएगा ट्रेनिंग से? 70 परसेंट. और दूसरा आएगा experience. 30 परसेंट आपको फेथ अनभव से. अब मैं अनभव से ही दूसरी बात पकड़ लेता हूँ. दूसरी चीज आपको क्या चाहिए यहां से काम्याब होने के लिए? दूसरी चीज जो आपको यहां चाहिए काम्याब होने के लिए वो है आपका commitment. ज्यादा तर लोग इस business के साथ जब वक्त देने की बात आती है तो न्याएं नहीं करते हैं. फिर वापस आ जाता हूँ attitude करके देख लेते हैं. बहुत सारे लोग इस business को business मानते ही नहीं है. इस business में सबसे बुरी अगर कोई बात है तो वो बता देता हूँ. वो बात यह है कि इस business में कोई investment नहीं है. इस टीपिटर शेप फ्र पर जी पैसों से business को शुरू कर सकते हैं. आपको कोई रोगने टोपने वाला है नहीं. क्योंकि आपको आजादी है, freedom है, free will है. इसलिए लोग इस business में serious नहीं होते हैं. जो इस business का potential है, जो इस business से मिल सकता है, उसके लोग जड़ा समी serious नहीं होते हैं. यही अगर किसी नहीं होते हैं. जिस तरह से हम किसी दूसरे business में seriousness देते हैं, अगर उतनी seriousness इस business में देंगे, मैं आपको guarantee दे रहा हूं यह business आपको कभी दिराश्न करेगा. इस business में आपको 100% सफ़ता देगा. इसलिए दूसरी चीज़ इस business में जचाहिए, वो चाहिए commitment. यह सही है कि हमने बोल अगर आप पार्ट टाइम काम शुकरों, मगर पार्ट टाइम की commitment के साथ, अगर हमने बोला 2-3 घंटे आपको रोई देने हैं, तो देने, commitment के साथ, यह नहीं, आज मन कर गया तो चले गया, मन गया तो नहीं, दो से तीन घंटे आपको देने हैं, और कम से कम तीन साल के एक considerable time देना पड़ता है, किसी में दूसरे business के तरह, इस business में भी आपको seriously कम से कम तीन साल देने पड़ेंगे, अगर आप तीन साल इस business में दे रहेंगे, training लेंगे, और commitment के साथ काम करेंगे, मैं आपको guarantee बोल रहा हूं, आप इस business को कभी नहीं चुरेंगे, मुझे बहुत स सारे ऐसे लोगों को जानते होगे, जिनों ने ये business शुरू किया, मगर अपने पहले तीन सालों में छूड़ दिया, उन्होंने इस business को business की तरह किया ही नहीं, पहली बात उन्होंने इस attitude से नहीं किया, उन्होंने भी lottery के तरह, इस business को किया कि करके देख लेता है, दूसरा उ उन्होंने commitment के साथ इसके time नहीं दिया, तीसरा और रोने training नहीं दिया, अगर किसी ने commitment के साथ काम किया और तीन साथ इस business को दिये, उन लोगों में से कितने उन्होंने business को छोड़ा, वो मेरे सामने लाखी घड़ेगा, उनकी संख्या बहुत कम होगी, और जिन्होंने यह सब नहीं किया और business छोड़ दिया, sorry उन्होंने business नहीं किया, तो उन्होंने के lottery की चीज़, और lottery के result आप सब जानते हैं क्या तो दोस्तों, इस business में दूसरी ची और दूसरा, तीन साल आपको इस business को देने हैं, अब तक मैंने आपसे दूवाते कुली, पहली चीज़, इस business में कामियाँ होना है तो उसके लिए fit चाहिए, fit आएगा training से और दूसरा आएगा आपके अनवाव से, और अनवाव के लिए आपको दूसरी चीज़ देनी है commitment, यानि आपको रोज कम से कम धाई से तीन घंटे काम करना है और वो भी तीन साल के लिए है, अब मैं तीसरी और सबसे important बात प्याहता हूं, अगर आप चाहते हैं कि आप इस business में काम्याद हों, तो तीसरी और सबसे महतफून चीज़ जो आपको चाहिए वो है एक सपना, एक खाम, आप सब के पास एक सपना होना चाहिए और उस सपने से प्यार होना चाहिए, जब मैं प्यार की बात करता हूं, तो प्यार से मेरा वो ही मतलब है, जो प्यार एक लड़के और एक लड़की में होता है, अगर कोई लड़का किसी लड़की को प्यार करता है, तो उसको यह पूरी दुनिया से लड़ जाता है हर तकलीफ सहता है कुछ भी कर गुजरने के लिए त्यार रहता है वैसा ही त्यार आपको अपने सपने से होना चाहिए दोस्तों मैंने आपको बताया था मैं गरीप परिवार का लड़का था नाइटी नाइटी नाइन में हम साथ लोग परिवार के साथ लोग एक कमरे के मकाम में किराये पे रहते थे जब मैंने पहली बार डिर्क सलीं की बिद्नस प्रेजेंटेशन देखे थी तो मेरा उस समय सरफ यह ही खाब था कि मुझे एक छोटा सा घर ले रहा है और मैं उस खा आप ने मुझे जगा रखा उस सपने ने मुझे जगा के रखा और यकीन मानिए दोस्तों सिर्फ पांच साल में मेरा वो सपना पूरा हो गया तो मैं आप से कहूंगा कि अगर आप इस विद्नस में काम्याव होना चाहते हैं तो कीसरी और सबसे मैं कृप्रों चीज यह है क अब सपने के लिए वी से शापनी उन्सस उतिरों boy you रम्हाइब में में अजाएवीन जो आपका सपने व्हों से आपको क्या होना चाहिए भूब सपना गलें उस सपने को सद्रों करें जब आप उसे विजुलाइज करेंगे तो आपको प्यार हो जाएगा, अब सकने को विजुलाइज कैसे किया जाता है, सपने को जीआ कैसे जाता है, सपना आपकी आखों में होना चाहिए, मैं यह आपको एक उधारण के साथ समझा गूँ, मान लीजे आपका घाव है कि आपक को ऐक कार खरीद नहीं है तो सबसे पहला सवाल पुछ adher Audio कौनसी कार खरीदा है याद रखे दोण सपन की मारूति सब्सक्री करीद में है मालीज आपका सपना है कि मुझे आरूति सिफ्ट कार खरीद नहीं तो अगला सवाल पुछे कौन से कलर की मालीज आपने का मुझे सफेद रंग की मारूती स्ट कार करीदनी है मैं आपको अड़ाइज दूँगा आप अपने एक दोस्त के साथ सुप्ट के शोरूम में चले जाए वहां पे उस स्ट कार को पसंद करिए जो आप बविश्य में खरीदना चाहते हैं उस फोटो को बाहर आएए एक फोटोग्राफर के पास जाएए उसकी एक फोटो बनवाई है उस फोटो को अपने बैटरूम में दिवार पे लगा दिए इसको बोलते हैं अपने सपने को विजलाइस करना इस खाब को आप सुबह दुपैर शाम रात उठते बैठते जागत करें अपको स्क्रीं सेवर जो है वो भी यही लगाई है यह सपना आपको हमेशा जबाइक़ा यह सपना आप impacts हेलं क्राएगा हाम यह सफनाा हो बिजनस में कमिटमेंट ऑब वाईगा यह सपना आपको बिद्नस में आने वाली हर परशानी से लड़ने की ताकत देगा दोस्तों बार बार गिर के आपको उठने की प्रेंटा देगा और यकीन माहिए दोस्तों यह सपना आपका 100% पुरा होगा बस अपना फेट सही रखना है इसके साथ मैं अपने इस ट्रेणिंग के पार्ट वन को खतन करता हूं पार्ट टू के अंदर मैं आपको बताओंगा कि क्या ग्लेज बिद्नस प्लान में वो ताकत है कि जिस से आप अपना सपना पूरा कर सकते हैं पार्ट टू में मैं आपको बताओंगा कि जादा पैसा कमाने के लिए किस तरीके से काम करना चाहिए तो चलिए अब हम पार्ट टू की तरफ चलते हैं